LiveCities में आपका स्वागत है और मैं हूं हमजा। होली कल है और आज चेहरे पे रंग लग रहा है, मगर सबसे ज़्यादा अगर रंग चढ़ रहा है तो बातचीत हो रही है Rajya Sabha जाने की। हर कोई, हर पार्टी Rajya Sabha की तैयारी कर रहा है क्योंकि तेरह तारीख लास्ट नॉमिनेशन डेट है। RJD के पास बहुमत भी है और RJD से बात चल रही है राबड़ी देवी और तेज प्रताप यादव को भेजने की, और वहीं भाजपा जनक चमार दलित कार्ड खेल रही है। आपको क्या लगता है, आप आपके यहाँ से कौन जा रहा है?
देखिए, हमारे यहाँ से तो हमारा नेतृत्व ये तय करेगा कौन हमारे दो उम्मीदवार होंगे। दो सीट पर RJD का उम्मीदवार ही जाएगा, कौन जाएगा ये हमारा विषय नहीं है। अब जो दलित कार्ड की आप बात कर रहे हैं, भारतीय जनता पार्टी दलित विरोधी है, ये किसी से छुपा हुआ है?
मैं वो कहते हैं आप विरोधी हैं, सरकार में रहे तो उनके लिए कुछ काम नहीं किया।
भाई वो तो उन्होंने जिस दलित पीड़ित शोषित अकलियत सारे लोगों को, समाज के अंतिम पंक्ति में बैठे हुए लोगों को लालू प्रसाद जी ने ही जुबान दिया। आज हम नहीं, जाकर के आप दलितों के टोला में, बस्तियों में जाकर के पूछिए उनका असली रहनुमा कौन है, तब पता चलेगा। BJP तो दलित विरोधी रही है और उसी की लड़ाई हमारे नेता लालू प्रसाद जी लड़ते रहे हैं, दलितों, शोषितों, वंचितों के हक और हकूक की। ये इसीलिए लालू प्रसाद जी से हमारे विरोधी BJP घबराती है और जो दुनिया की सबसे बड़ी पार्टी कहती है वो पंद्रह वर्षों से यहाँ सत्ता में है, इसके बावजूद bihar में अपने दम पर अकेले राष्ट्रीय जनता दल से मुकाबला नहीं कर सकती है।
आपने बोला दो सीट पे RJD का ही कोई जाएगा, कांग्रेस वहां आस लगाए बैठी है, शक्ति सिंह गोहिल लेटर लिख रहे हैं, आपके गठबंधन में है वो। पहले बात हुई थी कि कांग्रेस के आदमी को भेजेंगे, अब क्या हो गया,
ठीक है, देखिए, कांग्रेस के आदमी को भेजेंगे वो वादा पूरा कर दिया गया है।
कहाँ पूरा किया?
डॉक्टर अखिलेश सिंह जी को जो Rajya Sabha भेजा गया था उस समय RJD के कृपा से और उनके RJD के सहयोग से ही। अब बार बार तो संभव नहीं है और हम तो वहाँ Rajya Sabha में कांग्रेस को ही मदद करते हैं ना। कांग्रेस पार्टी को ये समझना चाहिए। कुछ लोग कांग्रेस के ये उम्मीद लगाए बैठे हैं कि हर बार जो है कुर्बानी राजद से ही मांग रहे हैं। भाई राजद मजबूत,
मतलब क्लियर है कि राजद इस बार अपने ही आदमी को भेज रही है।
एकदम इसमें कहीं कोई कंफ्यूजन नहीं है। राष्ट्रीय जनता दल के दो उम्मीदवार जाएंगे Rajya Sabha, कांग्रेस पार्टी का आला कमान इस पर मुहर लगाएगी और कांग्रेस को ही हम वहां Rajya Sabha में मजबूती प्रदान करते हैं। इस बात को कांग्रेस को समझना चाहिए कि कांग्रेस पार्टी हमारा पुराना सहयोगी रहा है और हमारा गठबंधन,
मगर मगर वो बोलेंगे क्या हुआ तेरा वादा,
तेरा वादा है, वादा जो हमने किया वो पूरा कर दिया। इसीलिए बार बार एक ही वादा को याद ना दिलाएं, हमारी उदारता और महानता का कोई नाजायज फायदा ना उठाए। हम कांग्रेस नहीं, कांग्रेस तो हम कह रहे हैं, कांग्रेस हमारा पुराना गठ सहयोगी रहा है, हमारा मजबूत गठबंधन है कांग्रेस के साथ, सिर्फ हाथ और गले नहीं मिले हैं, दिल मिला हुआ है।
कांग्रेस को धमका रहे हैं आप।
तो इसलिए कांग्रेस पार्टी और राष्ट्रीय जनता दल का गठबंधन बहुत मजबूत है और चुनाव के समय सीटों को लेकर के इस तरह की बातें आती रहती है, लेकिन अंतिम फैसला आला कमान कांग्रेस का करती है।
तो जैसा कि आपने मृत्युंजय तिवारी को सुना, उन्होंने साफ साफ कहा कि दलित विरोधी है भाजपा और कांग्रेस पर भी तीखा हमला किया। बोला जब हमने पूछा क्या हुआ तेरा वादा, वो पूछेंगे तो सामने से जवाब आया कि हर बार RJD ही क्यों बलिदान दे। तो सीट की बात है, कुर्सी की बात है और कुर्सी के लिए कुछ भी हो सकता है। आप छोटी बड़ी खबरों के लिए आप LiveCities के साथ जुड़े रहे। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।